या तो फॉर्मेट बना लेंगे, जो भी होगा कर लेंगे इसको। तो चलिए क्वेश्चन में क्या कहता है, Jyoti limited invite application issue ten thousand equity share ten rupees each payable four on applicant. Sir invite का मतलब इसने इशू किए हैं, जो इशू किए हैं कितने इशू किए हैं, इशू किए हैं इसने one lakh equity share issue किए हैं, वन लाख इक्विटी शेयर दस रुपए का एक है और दस रुपए वाले शेयर की डिटेल कुछ इस तरीके से दी जा रही है। क्या क्या दिया जा रहा है यहाँ पे, पाँच चार रुपए एप्लीकेशन, पाँच रुपए including three rupees security premium, यहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम भी थ्री है अलॉटमेंट पे, यानी प्लस तीन हो गया ये। और कहता है allotment balance on first and final call, तो बैलेंस कितने का बचा, तो दो ही हुआ, चार और दो छः, तो चार रुपए बच गए बैलेंस। यहां तक हमने बैलेंस वाले पॉइंट को कवर कर लिया है। अब आगे क्या कहता है, first and final call the prospectus was partial allotment money receive in excess of application would be adjusted toward the due on allotment and call. कोई भी पैसा मिला है तो उसको आगे ले जाएंगे। और सवाल में कहता है एप्लीकेशन जो रिसीव है वो ढाई लाख है, एप्लीकेशन रिसीव कितने हैं हमारे, ढाई lakh. Share out of which applicant पचास हजार शेयर वर रिजेक्टेड, जिसमें से पचास हजार रिजेक्ट कर दिए। कुछ बच्चों के ये क्वेश्चंस भी आए थे, तो सर दो लाख ही बचे, तो अब जो कंपैरिजन करेंगे ना रेशियो, तो दो लाख और इसमें निकलेगा। आगे कहता है रिजेक्टेड आपका and the applicant were allotted on pro rata basis, तो इसका मतलब सर अप्लाई दो लाख ढाई लाख अलॉटेड, इसको थोड़ा डिफरेंट कर लेते हैं, जिसने मांगे दो लाख उसको मिले एक लाख और जिसने मांगे पचास हजार उसको हमने कुछ नहीं दिया। ये कैटेगरी हम बना लेंगे ऐसे, ठीक है। आगे कहता है other applicant allotted were made pro rata basis and the company receive all amount due on allotment except from the share holder who apply दो हजार शेयर। दो हजार share holder fail to pay allotment and call this share were forfeiture.
तो यहाँ पे एक था शेयर होल्डर जिसके पास दो हज़ार शेयर जिसने अप्लाई किए हैं, जिसने क्या किया है, अप्लाई किया है दो हज़ार शेयर, वो फेल हो गया। तो इसका अलॉटेड निकाल लो आप। अलॉटेड कितने हैं, सिंपल सी बात है, अप्लाई दो हज़ार है, रेशो आधे का है तो अलॉटेड एक हज़ार आ जाएगा, है ना। Who fail to payment out of उसके शेयर को कंपनी ने फोरफीचर कर लिया। तो बड़ी सीधी सी बात है, मैं सिंपल सी पहली एंट्री करने जा रहा हूँ। Bank account debit, bank account debit to share application. Sir कितने शेयर से आएंगे, दो पचास इंटू में चार, दस लाख। मैं बोलता जा रहा हूँ ऑल्दो क्योंकि आप क्वेश्चन के बीच पे आ चुके हैं, अब समझ में आना चाहिए इतना। Share application to equity share capital to share allotment to sorry to bank, वापसी भी करना है तो सर दस लाख, और यहाँ पे सिर्फ एक लाख है तो एक लाख इंटू में चार, चार लाख, और बैंक को पचास हजार, एक लाख, तो बाकी का चला जाएगा कहाँ, अलॉटमेंट एडवांस। अलॉटमेंट एडवांस कितने सर, आगे जाएगा जितना भी जाएगा पाँच लाख रुपए। अलॉटमेंट एडवांस कितना चला गया, पाँच लाख। सर पाँच लाख कैसे, दो लाख वालों के एक्स्ट्रा पैसे आए हैं तो हो गए हमारे पाँच लाख, ठीक है। चलिए सर आगे हम अलॉटमेंट की एंट्री करेंगे। Share allotment to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। एक लाख शेयर है और पाँच रुपए का है तो पाँच लाख, ये चार लाख आएगा और ये एक लाख आएगा। अब बैंक में जब पेमेंट लेने जाएंगे तो बैंक में आने चाहिए थे पाँच लाख, बट कितने एडवांस हैं क्या?
ये समझ नहीं सर, बैंक में पचास हज़ार शेयर वापस कर रहा है, चार से करेंगे तो दो लाख।
हाँ अच्छा, ये दो लाख, बिल्कुल सही, ये दो लाख, यहाँ गड़बड़ हो गई भाई थोड़ी, ये दो लाख होगा और ये चार लाख होगा। तो हमारे पास पाँच लाख में से भाई चार लाख तो पहले ही एडवांस वाले होंगे, माइनस फेलियर हज़ार इंटू में जो फेलियर था, तो इसका फेलियर का निकाल लेते हैं पैसा। सर फेलियर एक्चुअल में है कितने का, देखिए फेलियर का मैं बहुत शॉर्ट नोट कर रहा हूँ क्योंकि ये आप आगे सीख चुके हो, और जितने बच्चे नए हैं ना तो उनको ये क्लास अभी देखने का कोई फ़ायदा नहीं हो, शुरू से देखते हुए आए तो फ़ायदा होगा। नया चैप्टर हम ट्यूसडे को स्टार्ट करेंगे। चलिए सर टोटल पैसा जो लिया होगा हमने, मैं सिंपल से हिसाब बताता हूँ। दो हज़ार शेयर मांगोगे तो, तो आठ हज़ार इसने दे दिए होंगे, जिसमें से इसके एडजस्ट हो जाएंगे हज़ार इंटू में चार हज़ार, तो बचे एडवांस कितने, चार हज़ार। चार हज़ार अगर इसके एडवांस बच गए तो मैंने बोला भैया अलॉटमेंट पे मांग लेते हैं, तो पाँच हज़ार मैंने अलॉटमेंट पे मांगे, ये देने में फेल हो गया, तो एक हज़ार देने में फेल हो गया, एक तो एक हज़ार रुपये ये नहीं आएगा, करेक्ट। तो चार लाख यानी निन्यानवे हज़ार यहाँ आ जाएगा।
एरियर जो रह जाएगा यहाँ पे वो रह जाएगा एक हज़ार, और जो एडवांस है वो है हमारा चार लाख, और शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा, शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा हमारा पाँच लाख। ये लीजिए। अब शेयर फर्स्ट कॉल भी मांगा जाएगा क्योंकि अभी फोरफीचर हुआ नहीं है। अगली एंट्री शेयर फर्स्ट कॉल की, तो फिर से हम करेंगे share first call to equity share capital. Sir कितनों से मांगेंगे? सभी से मांग लेंगे। एक लाख शेयर है और चार रुपए के, तो चार लाख और चार लाख, चार लाख और चार लाख। अभी देख रहे हैं देख रहे हैं मैं डाउट लूंगा अभी। बैंक में पैसा कितना आना है सर? सर चार लाख। चार लाख में से कितना एडवांस इसने एक लाख एक हज़ार वालों ने नहीं दिया होगा तो माइनस चार हज़ार हो जाएगा, तो चार हज़ार तो three ninety six, three ninety six, और यहाँ आ जाएगा calls in arrear, calls in arrear चार हज़ार, और टू आ जाएगा equity share capital, two sorry to share first call या फाइनल कॉल लिख लो, फाइनल कॉल कितने सर? चार लाख। कितने आ गए? चार लाख। अभी डाउट देख रहा हूँ किसका क्या है, फिर आगे फोर फीचर पे जाएंगे। मैंने रफली किया है सारा एंट्री, ध्यान रखिएगा। सर ये एस पी तीन लाख है, एस पी तीन लाख है, अच्छा तीन रुपये है, ठीक है भाई, ठीक है ठीक है ठीक है, एस पी तीन लाख है, सही बोल रहे हैं। तो ये आएगा हमारा कितना, दो लाख और ये तीन लाख, दो लाख तीन लाख। अब बताइए कोई डाउट, कोई डाउट, कोई बच्चा हैंड रेज कर रहा है उसका भी ले लेते हैं डाउट। यस वंशिका बताइए, यस वंशिका बताइए डाउट।
सर ये
हाँ जी,
सर एस पी।
अच्छा एस पी वाला ही बोल रहे थे आप, ठीक है ठीक है।
हाँ जी।
चलिए यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट हो जो कि कंटिन्यू ये क्लास पूरी देख चुके हैं उनसे मैं पूछूंगा ये डाउट है। जिनकी फर्स्ट क्लास है उनको तो नहीं समझ में आने वाला कुछ भी है ज़्यादातर, जिनका ट्वेल्थ में बहुत स्ट्रांग था उनको समझ में आएगा। फिलहाल आगे बढ़ जाए। अब share forfeiture करना है, तो share forfeiture किसका करना है सर? ये सिर्फ हजार शेयर को शेयर, इसके बाद तो सवाल में कोई मेरे को समझ में नहीं आया, कोई डाउट है नहीं। share forfeiture करेंगे, share forfeiture करेंगे। अभी भी डाउट आ रहा है, देखते हैं किसका डाउट है। यस राजलक्ष्मी बताइए डाउट, बताइए डाउट। वॉइस कनेक्ट नहीं हो पा रही राजलक्ष्मी, आप एक बार चैट में लिख दीजिए, मैं वैसे ही क्लियर कर दूंगा।
सर डाउट कौन से नंबर पे पूछना है? वो दी आप फर्स्ट वीडियो में देखना, how to take doubt class, उसमें नंबर मेंशन है। यस लक्ष्मी बताइए।
हाँ सर, मेरा डाउट ये था कि आपने यहाँ पे शेयर अलॉटमेंट फाइव लाख लिखा है, लेकिन बुक में ना एक लाख लिखा है।
हाँ एक लाख,
यस सर।
एक मिनट, कहता है कि पाँच रुपए यहाँ पे मेरे एप्लीकेशन इंक्लूडिंग प्रीमियम है थ्री थ्री, तो ये तो सही तो है। देखो पाँच रुपये हो गया, पाँच में से दो रुपये हो जाएगा शेयर कैपिटल और तीन रुपये हो जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम। तो अब बुक में क्या करा हुआ है?
सर जैसे कि बैंक अकाउंट में तो निन्यानवे हजार लिखा है और कॉल्स इन एरियर हुए हैं
ठीक है ठीक है, मैंने भी तो,
और और इसमें एडवांस नहीं लिखा है इसमें।
अरे वो डायरेक्ट एंट्री कर रहे होंगे ना, वो अलग से कर रखा होगा एंट्री अलग से, मैंने कंबाइन एंट्री कर दिया, बुक वालों ने अलग से कर रखा होगा।
तो
ओके ओके अच्छा सर, आपने यहाँ पे एडवांस की वैलिड एंट्री कर रखी है जो हमने शेयर एप्लीकेशन के टाइम पे।
मैंने ठीक कर दिया, पहले गलत करा था एडवांस पाँच लाख, अब ठीक कर दिया, देखो चार कर दिया मैंने।
तो सर यही वाला चार लाख यहाँ पर आ गया है ना एडवांस में।
ये ये बिल्कुल यही आया।
ओके सर, thank you, यही डाउट था मेरा।
ठीक है चलिए ठीक है, आगे फोरफीचर पे चलते हैं। प्रोराटा रिपीट कर दो। प्रोराटा में कुछ भी नहीं था सवाल में, देखो क्या कहता है, मैं पूरा सवाल एक बार बता देता हूँ। क्वेश्चन में कहता था कि भैया हमारे पास ना टोटल ढाई लाख के, मतलब एक लाख शेयर इशू किए और उसके कैटेगरी पाँच चार पाँच और चार रखा और ढाई लाख एप्लीकेशन आ गए, जिसमें से पचास को रिफंड कर दिए। तो बड़ी सीधी सी बात है, पचास को रिफंड कर दिए तो दो को एक देना पड़ा मजबूरन, तो जिसने मांगे दो उसको दिए एक और पचास को नील कर दिया। तो ये हमने एक रेशियो बना लिया, रेशियो इसका बना। यहाँ पे कहता है एक कैटेगरी में ऐसा व्यक्ति था जिसने दो हज़ार शेयर मांगे थे, एप्लीकेंट था, मांगे थे, तो दो हज़ार मांगे थे तो उसने अप्लाई किए थे तो मिला कितना होगा एक हज़ार। मैंने अंदाजे से निकाल लिया क्योंकि आधे का रेशियो है, बाकी अप्लाई अलॉटेड वाला बताया हुआ है। इसके बाद हमारे जो बैंक में पैसा आया उसको हमने जहां जहां कैटेगराइज होना था वो कर दिया, अलॉटमेंट पे जो फेलियर था वो कर दिया। अब हम करने वाले हैं share forfeiture. हजार शेयर को फोरफीचर करेंगे हम। कितने शेयर को करेंगे फोरफीचर? सिर्फ हजार शेयर को। तो एंट्री क्या होगा, equity share capital account debit, तो हजार शेयर पूरे से मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू में टेन, that is आपका कितना आ जाएगा सर दस हजार। टू share forfeiture और टू आपका calls in arrear, calls in arrear. तो सर टू share forfeiture की बात करें तो उसने जो पैसे दिए थे मैं चेक करा दूं तो भैया उसने कितने रुपये दिए थे, तो इसने दो हज़ार मांगे होंगे और ये चार रुपये दे के गया तो सिर्फ आठ हज़ार रुपये दिए थे इसने, तो आठ हज़ार रुपये तो यहाँ आ गया, आठ हज़ार यहाँ आ गया share forfeiture में। एरियर में कितना था, एक हज़ार और चार, पाँच हज़ार। क्या बात कर रहे हो, एरियर में यहाँ पे एक हज़ार था और यहाँ चार, तो चार एक पाँच हुआ। और अच्छा पाँच हज़ार ये, और फेल जो हुआ वो अलॉटमेंट पे ही हुआ है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम को भी डेबिट कर देंगे। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का, आ, हजार इंटू में तीन, तीन हजार। एक बार एंट्री बुक में चेक करिए, ये एंट्री नहीं होगा मेरे हिसाब से। ये मुझे सवाल कराना भी था, चलो बातों बातों में आ ही गया, नहीं होगा ये एंट्री। अब फोरफीचर पे ध्यान देना, जो मैं बात बताने वाला हूँ बड़े मजे की बात बताने वाला हूँ। नॉर्मली आप सभी बच्चों ने ये एंट्री कर लिया होगा और बार बार ये एंट्री करके देख रहे होगे और आपका आंसर गलत आ रहा होगा। नॉर्मली बार बार करने के बाद गलत आ रहा होगा, क्यों गलत आ रहा होगा समझिएगा बात को। अब मैं ये एंट्री आपको दोबारा करके दिखाऊंगा और डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं इस पर। अब चलिए सर, अब मैं स्टार्टिंग से लेके चलता हूं, ठीक है। अप्लाई जो किए थे उसने, वो अप्लाई किए थे दो हज़ार शेयर, तो सर उसको अलॉटेड कितने हुए थे? अलॉटेड हुए थे दो हज़ार डिवाइडेड बाय दो इंटू में वन, यानी सर एक हज़ार, ठीक है। और टोटल अमाउंट रिसीव क्या था? Total amount receive sir दो हज़ार इंटू में एप्लीकेशन चार का था, तो चार के हिसाब से उसने आठ हज़ार दे दिए थे। मैं माइनस कर देता हूँ, एडजस्टमेंट कर देता हूँ, एडजस्ट कर देता हूँ एप्लीकेशन के, तो भैया तुम्हें मिले ही एक हज़ार, तो एक हज़ार गुणा में चार, यानी सर चार हज़ार रुपये आ जाएंगे। तो इसके एडवांस कितने रह गए भैया? चार हज़ार। अब इसके हम अलॉटमेंट का पैसा मांगेंगे ना, अलॉटमेंट का पैसा मांगेंगे तो हम दो चीजें मांगेंगे अलॉटमेंट का, एक मांगेंगे शेयर कैपिटल का, एक मांगेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम का, ठीक है। एक मांगेंगे शेयर कैपिटल का, एक मांगेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम का। और ध्यान से देखो तो शेयर कैपिटल एक रुपये ही है, तो एक इंटू में हजार, जो कि हजार रुपए अगर मैंने शेयर कैपिटल का मांगा हो तो दे चुका है ये, दे चुका है ये। सिक्योरिटी प्रीमियम का कितना मांगेंगे हम? सिक्योरिटी प्रीमियम का मांगेंगे कितने रुपए? तीन रुपए। ये दो था ना शायद, I guess दो था, दो, तो दो हजार। और इसके मांगेंगे तीन, तो इंटू में हम हजार करेंगे, इंटू में हजार, तीन हजार। तो अगर देखा जाए तो शेयर कैपिटल का पैसा दे गया और प्रीमियम के भी कुछ पैसे दे गया, सारा प्रीमियम में फेल नहीं हो रहा है ये। प्रीमियम तीन हजार मांगे थे जिसमें से दो हजार दे गया, तो that is premium कितना देने में फेल हुआ भाई? प्रीमियम ये एक हजार रुपए देने में फेल हुआ है। प्रीमियम कितने रुपए देने में फेल हुआ है? एक हजार रुपए देने में फेल हुआ है। शेयर कैपिटल का पैसा सिर्फ फोरफीचर होगा, ध्यान देना, मैं मेरे को पता है अभी डाउट भी आएंगे आपके। तो शेयर कैपिटल में एक ये पैसा जिसने दिया और एक ये पैसा दिया, तो share forfeiture में कितना जाएगा सर? share forfeiture में कितना जाएगा सर? छह हजार रुपए जाएगा share forfeiture में। और सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना डेबिट होगा? फेल सिक्योरिटी प्रीमियम कितना नहीं दिया, तो सिर्फ एक हजार डेबिट होगा share forfeiture में। तो एंट्री जो बनेगा ना, एंट्री क्या बनेगा? एंट्री करने के बाद मैं डाउट पूछूंगा शेयर कैपिटल, तो शेयर कैपिटल में तो पूरे दस से ही जाना है सर, हजार इंटू में दस, That is आपका हो गया दस हजार। और सर सिक्योरिटी प्रीमियम में डेबिट कितना होगा? सिक्योरिटी प्रीमियम में सिर्फ एक हजार रुपये होगा। और टू share forfeiture में कितना जाएगा सर? share forfeiture में जो मैंने डॉट लगाए छह हजार। और टू कॉल्स इन एरियर कितना जाएगा? Calls in arrear, calls in arrear कितना जाएगा सर? एक हजार और चार हजार, पांच हजार। तो अब देखिए अब जाके आपका ये मैच होगा आपकी किताब से। किसी बच्चे का डाउट है तो बताइए, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे गलती कर रहे होंगे। बताइए डाउट। सर हमें कैसे पता चलेगा, इतना दिमाग कैसे लगाएंगे? अब देखिए सुन सुनिए, मैं मैं तो ट्रिक बता सकता हूँ, लॉजिक बता सकता हूँ। हुआ क्या यहाँ पे, मैंने देखा कि भैया इसका एडवांस फिफ्टी परसेंट शेयर है, पहली बात। दूसरी बात, प्रीमियम का पैसा ज्यादा है और कैपिटल का पैसा, तो क्या जब पैसा मिलेगा ना तो पहले हम कैपिटल वाला पैसा लेंगे, फिर बाद में प्रीमियम वाले पैसे को अंडर करेंगे। तो यहाँ कैपिटल का पैसा इतना कम है कि उसका पूरा एडजस्ट हो रहा होगा, बाकी का जो पैसा एडजस्टमेंट करना रह गया होगा वो कहाँ रह गया होगा? प्रीमियम। ये आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस से आएगा ये, ठीक है ना। तो वही चीज मैंने आपको यहाँ पे पूरे डिटेल में बताया। सर क्या बताया डिटेल में मैंने, देखिए मैंने इसको डिटेल में लिया कि भैया टोटल पैसा जो आया, अब ध्यान से देखिए, जो टोटल पैसा आया वो आया हमारा आठ हजार, चार हजार चलो कट गए। अब इसके बाद अलॉटमेंट पे इससे हमने मांगे थे भैया कि तुम एक काम करना, दो रुपए शेयर कैपिटल के देना और तीन रुपए तुम क्या देना, सिक्योरिटी प्रीमियम की। और ये टोटल दे के गया कितना हमें एडवांस में, चार हजार। तो पहले तो हम ये वाला पैसा निपटाएंगे ना शेयर कैपिटल का, तो शेयर कैपिटल का निपटा लिया तो ये बच गया दो हजार। अब जो दो हजार एडवांस बचा है सर, ये इसके हिस्से का बचा होगा सिक्योरिटी प्रीमियम। तो दो हजार में से भी दो हजार दिया, जिसमें से सिक्योरिटी प्रीमियम का तीन हजार मांग रहा था, इसने बोला मैं नहीं दे रहा। तो इस जो फेल हुआ ना पैसे देने में, तो वो पता है क्या देने में फेल हुआ, सिर्फ सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा। सर ये पिछले क्वेश्चनों में तो कहीं भी नहीं किया था आपने, तो पिछले क्वेश्चनों में ऐसा था कि प्रीमियम कम हुआ करता था, कैपिटल बहुत सारा हुआ करता था, कैपिटल के पैसे ही पूरे नहीं पड़ पाते थे, ताकि मैं प्रीमियम का कहां से करता आगे का कहानी। ठीक है, काफी बच्चों ने डाउट पूछा था ये मेरे से, तो मैंने कहा कि भैया इतने बच्चों का डाउट सॉल्व करने से अच्छा मैं बोर्ड पे करा दूं। मंगलवार को न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का चैप्टर स्टार्ट होगा। मैं डाउट आज ये खत्म कर रहा हूं, इसके बाद जो भी छोटे मोटे रहेंगे देखेंगे। संडे भी हो सकता है मैं कल भी डाउट सेशन रख दूं, कल कॉस्टिंग की क्लास तो है, डाउट सेशन भी रख दूंगा। चलिए सर, अब बोलता है अब कुछ भी नहीं बचा इस क्वेश्चन में, जान ही नहीं बचा, मर गया क्वेश्चन ये। अब क्या कहता है सर, सारे शेयर को इसने क्या करा, out of the forfeited share छह सौ शेयर उसने री इशू कर दिया, आठ रुपए फुल्ली पेड अप, छह सौ शेयर री इशू कर दिया, आठ रुपए फुल्ली पेड अप। तो मैंने क्या करा सर, बैंक में पैसा ले लिया सर, बैंक में पैसा ले लिया छह सौ रुपए इंटू में आठ, अड़तालीस सौ रुपए, और फिर मेरा share forfeiture से नुकसान हो गया share forfeiture से नुकसान हो गया, छह सौ इंटू में दो बारह सौ रुपये, और to equity share capital, to equity share capital पूरे छह हजार रुपये आ गए, ठीक है। अब सर हमारा फायदा और नुकसान कंपेयर कर लेंगे। सर ये जो फायदा है ना ये है पूरे एक हज़ार पे, लेकिन हमने कमाया नुकसान फायदा छह सौ पे काउंट करना है, तो कन्वर्ट कर लेंगे तो share forfeiture और टू कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। अब share forfeiture to capital reserve की निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, छः हज़ार कमाए हमने एक हज़ार पे और मल्टीप्लाई छः सौ, तो यानी सर छत्तीस सौ रुपये कमाए जिसमें से बारह सौ का नुकसान ही हो गया, तो बारह सौ माइनस करोगे तो कितना बचेगा, चौबीस सौ, चौबीस सौ रुपये कैपिटल रिजर्व है। आपके बुक में भी आंसर गिवन होगा, आप चेक कर लेंगे। चौबीस सौ रुपये क्या है हमारा कैपिटल रिजर्व है। चलिए कोई बच्चा हैंड रेज कर रहा था, वंशिका, यस बताइए वंशिका बताइए।
सर मुझे ना share forfeiture वाली एंट्री में डाउट है।
हाँ बताओ, पूछते जाओ मैं बताता जाऊँ आपका क्या डाउट है इसमें।
सर जहाँ आपने सिक्स थाउजेंड रखा है share forfeiture में, सर वो वाली अमाउंट पड़ेगा जो हमें रिसीव हुआ है।
हाँ हाँ नहीं, ये देखिए जो अमाउंट रिसीव हुआ वो फोरफीचर नहीं होता, बार बार बोलते हैं जो अमाउंट कैपिटल के बदले का रिसीव हुआ वो फोरफीचर होता है। तो कैपिटल का वैसे तो देखो जब कभी प्रीमियम पेड कर देता है तो प्रीमियम वाला फोरफीचर नहीं करते ना, तो वर्ड ये है कि जो कैपिटल वाला पैसा रिसीव हुआ वो फोरफीचर करेंगे।
यस,
तो कैपिटल वाला एक ये रिसीव हुआ था, एक ये, और ये वाला जो अमाउंट एडवांस है ना ये तो सिक्योरिटी प्रीमियम के हिस्से में चला गया, तो इसलिए फोरफीचर नहीं हुआ। फोरफीचर सिर्फ ये और ये हो पाया हमारा, जो कि चार और दो छह हजार रुपए।
ठीक है।
ठीक है,
भैया एक बार पीछे कर दो।
और किसी बच्चे का डाउट?